सो यो व्हाट्स अप गाइस, क्या हाल चाल है। तो गाइस यार आज मैं आपके लिए तीन ऐसी पैनिक सिचुएशन लेके आया हूं भाई जहां पर बचना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो जाता है भाई। लेकिन मैं कैसे सर्वाइव करता हूं गाइस तुम देखो, जरूर से देखो, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद गाइस आपकी गेम सेंस बहुत ज्यादा बूस्ट होगी। आपको क्लोज रेंज में कैसे खेलना है, अगर आप Solo Vs Squad में फंस जाते हो तो आप कैसे हैंडल कर पाओगे बड़ी ईजिली। इस वीडियो को देखो guys. And I know guys यार बहुत दिनों बाद मैं वीडियो डाल रहा हूँ, उसके लिए सॉरी एंड कोई दिक्कत की बात नहीं है भाई, वीडियो रेगुलर हो जाएंगी। लेकिन ये सब छोड़ो गाइस यार, हम टॉपिक पे चलते हैं। गाइस हमारा फर्स्ट सिचुएशन को देखो गाइस, जहां पर मेरा टीममेट मर जाता है एंड गाइस मैं अकेला बचता हूं और पूरी स्क्वाड मेरे ऊपर पुश करती है, ठीक है। अब जैसे हम यहां पर जाते हैं गाइस तुम देख रहे हो सामने से एक स्क्वाड आती है। अब गाइस तुम यहाँ की बहुत ही गंदी पैनिक सिचुएशन देखना, ठीक है। अब जैसे हम यहाँ पर आए, अब चार बंदे फायर करेंगे भाई तो नॉक तो होना बनता है भाई यहाँ पर। अब देखो मेरा टीममेट यहाँ पर मेरे को रिवाइव दे रही थी, ठीक है। अब गाइस हुआ क्या था यहाँ पर गाइस यार वो लोग को पता नहीं था हम यहाँ पर कितने बंदे हैं, तो वो भी पुश नहीं कर रहे थे। जब उनको पता चला हम दो ही बंदे तो उनने पुश करा एंड भाई मेरे टीममेट के ऊपर एक नेड आता है और गाड़ी ब्लास्ट हो जाती है और मेरा टीममेट भी नहीं, गाड़ी ब्लास्ट नहीं होती है बट मेरा टीममेट ऑलरेडी नॉक था। अब गाइस तुम ये बताओ कि यहाँ पर तुम क्या करोगे, क्या इनसे फाइट लोगे या फिर अपने टीममेट को रिवाइव दोगे। बहुत सारे बंदे गलती ये कर देते हैं, अपने टीममेट के पास रिवाइव देने जाते हैं और वो ईजिली मर जाते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पर नहीं करा, मेरे को पता था मैं यहाँ पर मर जाऊंगा, इससे अच्छा मैंने बेटर ऑप्शन समझा कि मैं निकलता हूँ। एंड गाइस अगर मैं यहाँ से नहीं निकलता तो देखो उनने चार के चार बंदे मेरे टीममेट के पास पहुंच गए। अगर मैं नहीं निकलता गाइस वहां से तो वो मेरे को ईजिली मार देते, ठीक है। देख रहा हूँ चार के चार बंदे पुश कर दिए ना। अब गाइस सर यहाँ पर ऐसी सिचुएशन हो ही जाती है, ठीक है। अब गाइस मैं सोच रहा था नेट की चपेट से उनको मार दूं, एक दो नॉक कर दूं, then push कर दूं मैं, बट उनने मेरे घर के ऊपर पुश कर दिया। अब देखो एक बंदे ने पुश किया, मैंने इसको नॉक करा और थोड़ा सा मैंने सोचा डैमेज कर देता हूँ, बट मैंने यहाँ पर फिनिश करने का नहीं सोचा। क्यों? क्योंकि गाइस अगर मैं यहाँ पर देखो मेरी हेल्थ देखो, अगर मैंने सबसे पहले यहाँ पर एक फर्स्ट एड किट मारी गाइस, कभी भी पैनिक मत होना। यहाँ पर मैं हल्का सा पैनिक हो गया था बट मैं थोड़ी देर होल्ड करा, मैं रिलैक्स हो गया। जैसे ही मैं नीचे आया गाइस, अब तुम देखना इस ओपी वाले क्लच के लिए। ऐसी सिचुएशन है गाइस कभी भी भागना मत गाइस, या तो फिर हम हारेंगे या फिर गाइस यार क्लच मारेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पर बंदा दिखा था, मैंने डैमेज मारा एंड अब गाइस हुआ क्या कि बंदे अब मेरे ऊपर पूरे पुश करेंगे क्योंकि उनको पता है ये एक बंदा है तो सारे बंदे अलग अलग से रोटेट करेंगे। लेकिन तुम यहाँ पर एक ओपी वाला क्लच देखो, अगर क्लच पसंद आता है। अब जैसे ही मैं यहाँ पर ड्रिंक मार रहा था, एक बंदा पुश करता है, अब देखो ये नॉक बचा, भाई तीन नॉक।
Excellent work.
गाइस अगर मैं ये वाला क्लच मार देता हूँ गाइस तो फटफट से एक ओपी रेंजर नीचे कमेंट मेरे को चाहिए। ओपी अपना नाम कमेंट कर दो, ओपी कुछ भी अपने हाई किल कर दो, कुछ भी करो लेकिन ओपी के साथ अपने हाई किल अच्छा कमेंट करो, ठीक है। अब देखो एक बंदा आया, इजीली इजीली गई सर हमने इस वाले स्क्वाड को मार दिया। आपने देखा ना, अगर मैं घर में रहता रोटेट कर करके मारो बंदों को, क्योंकि उनको लगता है एक बंदा है तो इजीली मार देंगे भाई। Solo Vs Squad की सिंपल सी Strategy यही होती है गाइस कि आप बंदों को रोटेट कर करके मारो, इजीली आप उनको मार दोगे।
Excellent work.
यहाँ पर उनको मैं डांस करके चढ़ा रहा था, हमारे टीममेट भी भाई बोल रहा था, मैंने बदला तो ले लिया भाई बाय the way, उसका कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब गाइस हो क्या रहा है, एक काम करो, इस वीडियो को अगर तुम्हें अच्छी लगी तो लाइक कर दो फटफट से। अगर तुमने इस वीडियो को लाइक नहीं करा मेरे भाई, अगर तुम इस चैनल में नए आ गए तो भाई फटफट से सब्सक्राइब मारो यार, क्या कर रहे हो, करो करो। अब गई सर हमारी पैनिक सिचुएशन आती है गाइस जॉर्जोपोल में। अब तुम देखो सामने की स्क्वाड उतर रही है ना, अब तुम देखो गाइस बहुत सारे लोग गलती क्या करते हैं गाइस। अगर तुम जॉर्जोपोल Solo Vs Squad खेल रहे हो ना, अगर तुम्हें पता है कंटेनर्स में बंदे उतर रहे हैं गाइस यार क्या होता है ना, वेयर हाउस में सबसे अच्छी लूट मिलती है। मैं गारंटी दे रहा हूँ आपको ना, सेकंड लेवल का हेलमेट बेस्ट मिल जाएगा आपको, एम फोर या फिर कोई सी भी गन मिल जाएगी, ऑटो गन मिल जाएगी गाइस यार, बहुत ही अच्छी लूट मिलती है गाइस यार वेयर हाउस में। अब ठीक है, अब गलती क्या करना है भाई, यहाँ पर मेरे को स्कारन मिल गई एंड मेरे को गन मिल गई यहाँ पर, एंड हेलमेट वेस्ट भी यहाँ पर ऑलमोस्ट मेरे को मिल ही जाता है, जो जैसा भी मिला है भाई मिल जाता है, काम चल जाता है अपना, ठीक है। अब गाइस क्या करना है मेरे को कि सामने थी पूरी स्क्वाड, ठीक है। अब इस स्क्वाड को मैं कैसे मारूंगा, उनको मिल जाता है एक गाइस यार फ्लेयर ड्रॉप भी आता है उनका, तो देखो अब तुम उनको, अब जैसे ही मैं यहाँ पर आता हूँ, ठीक है, मेरे को यहाँ पर, यहाँ पर अभी तक वेस्ट नहीं मिली है भाई, ठीक है, तो उसको छोड़ना। अब गाइस तुम ऐसे आओ ऊपर, भाई मैं झूठ बोल दिया क्या, वेयर हाउस में लूट मिल जाती है <laughs> अब एक बात बताओ यार, इतना डैमेज पे बंदा मरा क्यों नहीं भाई यार?
लॉल।
मेरे तो मैं, मैं होता तो मर जाता भाई यार, ऐसा होता है, बट पता नहीं उसका पिंग हाई था जो भी था यार। अब तुम देखो यार, मैं इधर अंधा मैंने पुश कर दिया, एक स्कैनर फेंका, बंदा स्कैन नहीं हुआ, तो बंदा गया कहाँ, बंदा चला गया इस वेयर हाउस में। अब तुम देखो इसकी पूरी स्क्वाड मेरे, मतलब यार यहाँ पर मैं ये वाला क्लच तो नहीं डालने वाला था, मेरे को लगा था ये नॉर्मल है, मैं मार दूंगा इन चारों बंदों को दूर दूर जाके, बट हुआ क्या है तुम देखो, इसको मैंने नॉक करा एंड फिनिश ही कर दिया, लेकिन उसी के साथ इसका एक टीममेट ऊपर बैठा है डीपी लेके भाई। अब मेरे पास गाइस देख रहे हो यहाँ पर मेरे पास बेस्ट नहीं है, हेलमेट ऑलमोस्ट गाइस सर डैमेज हो चुका है। तो अब देखो गाइस सर दो बंदे राइट में एक ड्रॉप गिरा है, फ्लेयर ड्रॉप, तो वो पुश करते हैं या फिर ड्रॉप लूटने के लिए आते हैं, लेकिन मैं उनके बाद ऊपर पीक भी नहीं कर सकता क्योंकि टावर पे बंदा मेरे ऊपर एडीएस लेके बैठा होगा, ठीक है। यहाँ पर आप गलती नहीं करना ओपन में जाने की, यहाँ पर मैंने कवर लिया। अब दो बंदे आए ड्रॉप लूटने के लिए, तो उसके लिए गाइस मैंने यहाँ पर एक स्कैनर फेंकूंगा मैं। सबसे पहले तो उनकी लोकेशन चाहिए मेरे को, ठीक है। और I think यार स्कैनर, I think मेरे को ये बताओ यार कि स्कैनर ओनली एक बार काम करने लगा है क्या अब? तो जैसे ही बंदे स्कैन हुए फट से मैं भागा, क्योंकि वो टावर पे बंदा बैठा था ना भाई, उस पर देता मैं निपट जाता। अब मैं यहाँ पर होल्ड करता हूँ, एक बंदा आया, मैंने नॉक करा और देखो कितने फट से मैं कवर लेता हूँ। इसको फिनिश करा, अब इसका दूसरा बंदा आएगा, कोई पैनिक नहीं होने का भाई, इजी ले लेंगे हम, इजी। ये देखो अपने पास वेस्ट भी नहीं थी, लेकिन बंदे ने बहुत ही अच्छा जंप शॉट दिया गया जो कि बहुत ही इफेक्टिव होता है क्लोज रेंज में। अगर कोई बंदा टीपीपी लेके बैठा है और तुम जंप शॉट दे रहे हो भाई, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि तुम उसको मार दोगे। अगर मेरे मतलब मेरा एम अच्छा नहीं होता ना यहाँ पर, तो भाई मैं निपटने वाला था। अब इस टावर पे एक बंदा बैठा था और मेरे को उसके बंदे की क्रेट लूटनी थी, तो मैंने यहाँ पर स्मोक डाला। स्मोक जरूर से डालो इस यार Solo Vs Squad में, क्योंकि कभी भी कहीं से भी फायर आ जाता है, बहुत ही गंदे पिटते हो भाई, ठीक है। अब यहाँ पर मैं बैठा, अब इस बंदे के बाद डीपी प्लस सिक्स एक्स था भाई, और जिस हिसाब से ये डैमेज दे रहा था ना भाई, मेरे को लग रहा था अगर ये ढंग से मेरे को स्प्रे दे देगा तो मैं निपट जाऊंगा, क्योंकि हेलमेट बेस्ट मेरे पास ऑलमोस्ट डैमेज ही है सारी। तो यहाँ पर गलती आपको ये नहीं करनी है। मैंने बहुत सारे ट्राई करा इसको मारने का, मैं थक गया भाई। फिर मैंने यार बहुत थक हार के मैंने सोचा चलो इसके पास क्लोज इन करते हैं, तो मैं यहाँ पर ड्रॉप पे आया घूम फिर के, एंड यहाँ पर मेरे को लगा मैं यही बंदा है जिसको मैंने अभी अभी मारा, लेकिन ये कोई और बंदा था जिसने इसी ने बंदे मतलब इनके टीममेट ने उसको फिनिश करा था, ठीक है। अब यार इस बंदे को मेरे को लगा कि अभी जिसको टॉवर पे जो बंदा अभी फिनिश हुआ है, जिसका अभी अभी रेड मतलब ग्रीन धुआं निकला है, मेरे को लगा यार कि वही बंदा है जो अभी अभी मेरे को टॉवर से मार रहा था, लेकिन वो बंदा तो ये नहीं था। तो अब मैं आया क्लोज में, एंड गाइस अब देखो मेरे को ऊपर वो बंदा दिखता है, साउंड मेरे को समझ आता है कि बंदा ऊपर है। सो मैंने यहाँ पर स्कैनर फेंका, एंड स्कैनर जैसे ही मैंने फेंका, ऊपर एक बंदा मेरे को एक लोकेट होता है, एंड अब तो मेरे भाई के हाथ में पता है ना ग्रोजा है, समझ रहे हो, ग्रोजा हाथ में है भाई, ग्रोजा के लिए मैं घुस जाता हूँ कहीं पे भी। अब देखो ये बंदा कैसे निपटता है, अब उसको ये नहीं पता मैं यहाँ पर क्लोज इन कर चुका हूँ भाई। यही होता है भाई, अगर तुम रोटेट करके क्लोज इन कर देते हो ना भाई, बंदा पता ही नहीं चलता है। मैं आपको परफेक्ट एग्जांपल दूंगा नेक्स्ट सिचुएशन में कि आप कैसे बड़ी इजीली परफेक्टली रोटेट कर सकते हो और बंदा पे सरप्राइज अटैक दे सकते हो, ठीक है। आपको ये बताओ ये वाला क्लच कैसे लगा, ज़्यादातर तो अच्छा नहीं लगा होगा, बट आपको मैंने यहाँ पर सिखाया होल्ड कैसे करना है और ईजिली मारना है। अब मेरे भाई ये था पैनिक सिचुएशन नंबर थ्री। ये बहुत ज़्यादा पैनिक सिचुएशन है गाइस, क्योंकि मैं ओपन में फंस जाता हूँ और सामने आ जाती है मेरे एक स्क्वाड। अब जैसे यहाँ पर मैं जॉर्जोपोल से निकल रहा था तो सामने मेरे को एक बंदा दिखता है, मेरे को लगा ये बॉट है, ठीक है, मेरे को कसम से बॉट लगा था, लेकिन ये तो भाई असली बंदे थे, वो भी तीन तीन, समझ रहे हो, तीन तीन बंदे मेरे ऊपर पुश करेंगे। अभी तुम देखो कैसे अपना, मेरे को लगा तो मेरी सक्सेस की भाई यार सेटिंग बहुत ज़्यादा ख़राब है यार। तो सबसे पहले तो मैंने इसको सही करा, मैंने सेट भी नहीं करी है बाय the way, लेकिन बंदों ने मेरे को ऊपर काफ़ी अच्छा फायर दिया और जिस बंदे को यूएस मिल गई थी वो बंदा अकेला मेरे ऊपर पुश कर देता। और देखो मैं नहीं चाहता भाई, देखो क्या होता है ना गाइस, Solo Vs Squad आप खेलते हो तो कभी भी पीक मत करो, क्योंकि तीन बंदे आपके ऊपर एडीएस लेके बैठते हैं, फिर चार बंदे, ठीक है। लेकिन इस बंदे ने मेरे ऊपर क्लोजिंग कर दिया, अगर ये पुश करता तो डायरेक्ट लॉबी में तो नहीं, घुटनों में ज़रूर से आता।
मैंने इसको थोड़ा बहुत यार डैमेज दे रहा था, बट यार पता बंदा लेटा कहाँ था। मैं थोड़ा देखो ऐसी सिचुएशन है गाइस ना, कभी भी पैनिक ना हुआ ना, नहीं होना भाई, ठीक है। वो रैंडम फायर कर रहे थे, थोड़ा वेट करो, सिचुएशन देखो, ठीक है। अब एक बंदे ने पुश करा, इसको मैंने नॉक करा, लगे हाथ मैंने इसको फिनिश भी कर दिया। अब अब गाइस वो क्या रहा था कि लेफ्ट से मेरे को एक बंदा मार रहा था, तो मैंने इसको नॉक करा एंड मेरे को लगा इसका तीसरा टीममेट जो है वहीं पर होगा। तो मैंने सबसे पहले तो पीछे मैंने यार फॉल बैक मारा थोड़ा सा, क्योंकि वहां पर एंगल नहीं बन रहा था। अगर वो बंदा मेरे ऊपर नेट डालता तो मैं इजीली निपट जाता, ठीक है। उसने अपनी गाड़ी फोड़ी और अपने टीममेट के ऊपर एक स्मोक डाला, लेकिन मेरे को ये बंदा दिख नहीं रहा था भाई। तो मैं थोड़ा सा वेट कर रहा था और बंदा मेरे को दिखा हल्का सा, अगर इसको दो तीन एमओ और पड़ जाती भाई, एक बंदा जाने ही वाला था। तो मैंने स्कैनर फेंका, बंदा मेरे को लोकेट होता है, लेकिन इसका दूसरा टीममेट जो कि नॉक हुआ था उसका पता नहीं चलता भाई ये कहां पर है। अब मैं नेट पे नेट डाल रहा हूं लेकिन बंदा मर नहीं रहा है, इसका रीजन मेरे को नहीं पता भाई, ठीक है। उसके पास अच्छा खासा कवर है, वहां पर I think पत्थर भी है, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब इसका दूसरा टीममेट मेरे को नॉक नहीं हो रहा, मेरे को ये नहीं पता था भाई ये तीन बंदे हैं, ठीक है। मेरे को ये तो पता था एक मैंने नॉक एंड फिनिश मार दिया, अभी बचे होंगे तीन बंदे, ठीक है। अब इसमें आगे जा नहीं सकता था क्योंकि मेरे को एंगल यहाँ से मिल नहीं रहा था। तो ऐसे सिचुएशन थोड़ा सा होल्ड करना है, ज़्यादा पैनिक नहीं होने का है। अगर आप पुश करते हो गाइस तो अगर बस देखो मैं आपको एक सीक्रेट टिप बता रहा हूँ Solo Vs Squad की। देखो टीपीपी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Solo Vs Squad में। अगर आप पुश कर रहे हो और सामने वाला बंदा कितना भी प्रो मतलब नूब हो, अगर वो टीपीपी लेके अच्छे से पोजीशन लेके आपको इजीली मार सकता है भाई। यही मैं चीज़ मतलब यार फॉलो करता हूँ। और गाइस मैं टीपीपी होल्ड करके बैठता हूँ, उतना ज़्यादा नहीं कैंपिंग नहीं करता हूँ, उसको कैंपिंग नहीं बोलते हैं, बट आप ईजिली मार सकते हो उनको थोड़ा सा हल्का सा टीपीपी होल्ड करके, ठीक है। मेरे को बंदा नहीं दिख रहा था। अब तुम ये बताओ यहाँ पर तुम क्या करोगे, ठीक है। अब तुम या तो पुश करोगे या फिर नेट करोगे कि नेट है नहीं। अब मेरे पास एक मॉली है, तो चलो यार मॉली फेंक के भी ट्राई कर लेते हैं। मैंने तो स्कैनर फेंका, लेकिन नहीं नहीं मैंने सोचा नहीं इधर नहीं फेंकते हैं मॉली। तो अब मैं रोटेट करने वाला हूँ यहाँ पर। आपको बिल्कुल भी ये गलती नहीं करनी है गाइस कि एक ही जगह बैठे हो, बिल्कुल ट्राई ही नहीं कर रहा हो, इधर उधर से ट्राई करो, जहां से बंद पड़ता है वहां से एंगल बनाओ, ठीक है। अब उन बंदों को लग रहा था मैं वहीं पर हूं, लेकिन देखो इनके साथ कितना गंदा सरप्राइज अटैक होता है और इजीली ये दोनों बंदे निपट जाते हैं भाई। अब गाइस सर अगर तुम्हें ये रोटेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज सर एक लाइक और कमेंट मार देना ओपी रेंजर, ठीक है। जैसे ही मैं यहां पर आया देखो बढ़िया बैठे हैं भाई।
कसम से भाई दोनों शौक में रहे होंगे भाई। ये क्या हुआ, कैसे हुआ, कहां से हुआ भाई, ये बंदा कैसे यहां पर आया। I hope so guys sir आपको ये वाला क्लच भी अच्छा लगा होगा। लगा है तो लाइक कमेंट मार दो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ऐसी अमेजिंग अमेजिंग वीडियोस मैं लाता रहता हूं। अगर तुम्हें किसी और पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट मारो। I am damn sure guys यार मेरे को अच्छा टॉपिक लगेगा तो मैं वीडियो, वीडियो बना दूंगा, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मिलते नेक्स्ट वीडियो में गाइस। और बताओ यार तुम्हारी फैमिली में कैसे है? आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा सिचुएशन खराब है गाइस, I know, लेकिन सही कर सकते हो भाई। अपना ध्यान रखो, अपनी फैमिली का ध्यान रखो, बाहर मत निकलो भाई। तुम सेफ तो तुम्हारी फैमिली सेफ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।